नमस्कार, स्वागत है आपका Health First में। आपके साथ मैं हूं श्वेता मिश्रा। आज Health First में हमारे साथ बेहद खास मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ हैं Dr. Piyush Trivedi जी, आयुर्वेद मर्म चिकित्सक है। बहुत स्वागत है पीयूष जी आपका।
नमस्कार श्वेता जी।
सबसे अहम सवाल ये कि एक तरफ तो एलोपैथी है जहां पर टेक्नोलॉजी एक के बाद एक नहीं आ रही, लेकिन दूसरी तरफ acupressure पद्धति है जिसे लोग आज भी इस्तेमाल करते हैं और उस पर विश्वास रखते हैं। acupressure किसे कहते हैं?
acupressure जैसा कि बोलने से लगता है कि acupressure, एक्यू और प्रेशर दो वर्ड से मिलकर बना है।
जी।
एक्यू का मतलब होता है ब्लंट कोई चीज़ है और प्रेशर का मतलब दबाव देना।
हम्म हम्म।
ऐसी ब्लंट चीज़ से आप प्रेशर दें, किसी हिस्से को दबाएं, शरीर के किसी हिस्से को दबाएं जिससे कि शरीर का नुकसान नहीं हो, उसको दबाने से पेशेंट को राहत महसूस हो, उस तकनीक का नाम acupressure है।
और acupressure चिकित्सा का क्या किसी अन्य, अगर हम वैकल्पिक चिकित्सा से जुड़ा हुआ भी है क्या ये? अगर कुछ है तो वो क्या है?
जी जी, acupressure चिकित्सा एक श्रेष्ठ वैकल्पिक चिकित्सा के अंतर्गत आती है और एक्यूपंचर और acupressure सिमिलर है।
जी।
एक्यूपंचर में पॉइंट पे निडल लगाई जाती है और प्रेशर में प्रेस किया जाता है।
उसे प्रेस प्रेस किया जाता है।
साथ ही आयुर्वेद में एक मर्म चिकित्सा पद्धति का वर्णन किया है आचार्य सुश्रुत ने 5000 साल पहले ये लिख दिया था, इन पॉइंट्स को अनावश्यक रूप से नहीं छेड़ें क्योंकि यहाँ एनर्जी लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है तो मरीज को नुकसान भी हो सकता है। तो वो करीब 107 पॉइंट्स उन्होंने बताए।
अभी आपने मर्म चिकित्सा का जिक्र किया, मर्म चिकित्सा और acupressure, ये इन दोनों में अंतर कितना है, क्या अंतर है? क्योंकि acupressure से हमें समझ में आता है कि हाँ प्रेस करते हैं उन पॉइंट्स पर और उससे फिर इलाज होता है। मर्म चिकित्सा क्या कहलाती है, इन दोनों में अंतर क्या है?
मर्म चिकित्सा में मर्म बिंदुओं पर एक निश्चित अवधि जैसे पॉइंट एट सेकेंड का ही प्रेशर दिया जाता है, जबकि acupressure में 15 से 20 सेकंड के लिए प्रेशर दिया जा, जा सकता है और आधी मिनट से एक मिनट तक भी प्रेशर दिया जा सकता है।
अच्छा। हम्म
लेकिन वहाँ बिल्कुल सिमिलर है। हार्ट की जो धड़कन है पॉइंट एट सेकेंड में हार्ट जितना वर्क कर रहा है उतना ही प्रेशर उस मर्म चिकित्सा में किया जाता है। कई पॉइंट्स तो ऐसे हैं जिनमें केवल स्पर्श ही करना होता है,
हम्म हम्म।
लेकिन acupressure में ऐसा नहीं है। और acupressure में मशीनों का प्रयोग करके उस पॉइंट्स को उत्तेजित करते हैं जो कि आपको बीमार कर रहा है।
और मर्म चिकित्सा द्वारा कौन-कौन से रोग हैं जो इसे ठीक किया जाता है?
मर्म चिकित्सा द्वारा शरीर के समस्त शारीरिक रोगों से छुटकारा दिलाने की एक बहुत अच्छी तकनीक है और मानसिक स्वास्थ्य देने के लिए सबसे बेहतरीन ये पद्धति है। जैसे कर्णन्यास, कंदन्यास, ये पुराणों के अंतर्गत जो लिखे हुए हैं, हाथ लगाना, ये करना, कान पकड़ना, ये सब मर्म चिकित्सा के अंतर्गत आता है।
अच्छा, ये उसके, ये तो हमें सज़ा के तौर पर लगता है, लेकिन ये ये भी एक पद्धति है बिल्कुल। लेकिन इस इसका सिद्धांत क्या है, ये कैसे काम करता है मर्म चिकित्सा, अगर हम समझना चाहें तो ये कैसे काम करता है?
शरीर का जो अपना शरीर में मुख्य रूप से नाड़ी है, धमनियाँ हैं, मांसपेशियाँ हैं, हड्डियाँ हैं और चमड़ी है। इनका सामंजस्य एक जगह पे जहाँ केंद्रित होता है वहाँ पॉइंट्स मौजूद होते हैं, वो मर्म बिंदु कहलाते हैं। उस पॉइंट्स के बिगड़ने से उस पार्ट से शरीर की बायो एनर्जी आपकी लीक हो गई और मेडिकल साइंस के हिसाब से डेल्टा वेव्स वहाँ से बॉडी में एंटर कर गई जो आपको बीमार कर रही है।
हम्म, हम्म।
उस पॉइंट्स को अगर हम दबा देते हैं तो एक तरीके से लेमिनेशन होकर के वो उस पार्ट में ऊर्जा का संचरण इतना फास्ट हो जाएगा कि संबंधित वो ऑर्गन्स को ठीक कर देगा और होने वाली बीमारी से आपको बचाएगा।
हम्म, हम्म। तो ये, ये कैसे समझ में आता है आप लोगों को, जैसे पेशेंट कोई आया कि इसको कौन सी पद्धति से इसका इलाज करना है, क्या उसके रोग को देखकर या फिर कितना कम वक्त में इसे ठीक किया जा सकता है, कैसे इसे देखते हैं?
सबसे पहले तो आयुर्वेद के हिसाब से तो नाड़ी विज्ञान का है, पेशेंट्स के नब्ज़ देखते हैं कि वो कौन सी प्रकृति का है, वातिक प्रकृति है, पैत्तिक है, कफज है। उसके बाद में उसके तलवे को हम बहुत ध्यान से देखते हैं कि जहाँ कुछ हल्का सा रगड़ने के बाद ला, लालिमा नज़र आए या कुछ पॉइंट्स उभर के नज़र आ जाते हैं तो उसको हम आइडेंटिफाई करते हैं कि इस कौन से ऑर्गन्स का ये पॉइंट है जो कि पाँव के तलवे में हमें आँख से भी दिखाई दे रहा है। तो हम पेशेंट से पूछते हैं कि आपको लीवर के आसपास वाले पॉइंट पे अगर ये नज़र आ रहा है तो आपको लीवर की कोई गड़बड़ है, तो पेशेंट हमको जैसे कहता है कि फैटी लीवर है, भूख नहीं लग रही है मेरे को, तो हम उसको पेशेंट को कहते हैं कि आपको इस पॉइंट्स पे दर्द है, तो पेशेंट को ऐसे ही नहीं दर्द उस पॉइंट्स पे होता है।
हम्म, हम्म।
जैसे किसी को माइग्रेन की प्रॉब्लम है, वो कहता है कि सब हफ्ता में दो या तीन दिन मेरे को तेज़ सिर दर्द होता है, तो जैसे ही हम अंगूठे वाले पॉइंट को प्रेशर करते हैं तो उस पॉइंट्स को दबाते ही उस पेशेंट के अगर दर्द हो रहा है तो दर्द तुरंत ठीक हो जाएगा। तो पेशेंट कहेगा तो चमत्कार हो गया, जबकि चमत्कार कुछ नहीं है, ये पूरी विज्ञान है और ये नाड़ियों के अंदर जो रक्त परिसंचरण संबंधी गड़बड़ियां हैं उसको ठीक करने की टेक्निक है।
बिल्कुल, और अलग-अलग विज्ञान की बात कर लें या फिर चिकित्सा की बात कर लें, अलग-अलग चिकित्सा है, हर एक किसी का अपना सिद्धांत है ऑपरेट करने का। लेकिन अगर मौजूदा स्थिति की बात करें, कोरोना काल जिस तरह से निकला, लोग संक्रमण, संक्रमित हुए, इस संक्रमण की वजह से लोग ठीक तो हो गए, पॉजिटिव से नेगेटिव हो गए, लेकिन उसके बाद बहुत ज़्यादा कमजोरी भी हुई। आपकी चिकित्सा पद्धति क्या कहती है इसे लेकर? ऐसा
हमारी चिकित्सा पद्धति में, मर्म चिकित्सा में या acupressure चिकित्सा में या आयुर्वेद चिकित्सा में सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने का काम होता है।
जी।
पॉइंट्स जैसे मैंने आपको कहा कि आज्ञा चक्र को आपको बार बार दस बार अगर अपने हाथ से ऐसा आप कर लेंगे तो आपको थकान दूर होगी। तो मिरेकल है, आश्चर्य होगा आपको कि उसकी तुरंत थकान दूर हो रही है, जबकि आदमी तीन घंटे सोने के बाद ऐसा होगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
हम आपको कहेंगे कि भौहें के ऊपर एक पॉइंट मौजूद है, आपको नामकरण जरूरी नहीं है, हमने बता दिया कि आपको इस पॉइंट्स को दबाना है, तो आपकी मेमोरी जो लॉस हो रही थी, तो जो अंदर छुपी हुई एनर्जी है वो आपको इतनी एनर्जी देगी कि आपको पुरानी चीज़ याद होने लग जाएगी। अभी यही तो हुआ है कोरोना काल में।
अच्छा, और इसको, इसको रूटीन में ही डेली आपको कर रहे हैं?
हाँ, पेशेंट्स को हम कहते हैं कि आप इस पॉइंट्स को दबाएं तो उसको खुद को विश्वास नहीं होगा कि इतना आश्चर्यजनक उसको लाभ मिलता है।
हाँ।
किसी का बहरापन की शिकायत हो गई तो हम कहते हैं कि कान के पिछले हिस्से पे अपने अंगूठे से ऐसे पॉइंट एट सेकेंड का प्रेशर दे दो आप, तो किसी किसी पेशेंट को तो जैसे हल्का सा टच भी करते हैं तो उसको लगता है कि मेरे कान खुलने लगे हैं।
तो ये सेंसिटिव पॉइंट्स हैं ये।
ये एक तरफ जहाँ इलाज होता है लोगों का, दवाइयाँ इतनी, मेडिसिन इसके बाद भी जब ठीक नहीं होती चीज़ें, उसमें कोई बोले कि बस इतने पॉइंट्स को दबाओ और चार दिन में ही फ़र्क भी समझ में आएगा, तो ये मिरेकल ही लगेगा लोगों को कि ये चमत्कार ही है, ऐसे कैसे हो रहा है, क्योंकि देखने में हमें कुछ समझ नहीं आता है कि कौन सा पॉइंट है, क्या है, क्या चीज़ें हैं, लेकिन ये एक ट्रीटमेंट है जो बेहतर तरीके से, बिल्कुल आपने जिस तरह से कहा भी। लेकिन क्या इस जैसे आपके पास पेशेंट पहुंचता है, आपने उसको देखा, चेक किया, आप समझ गए कि कौन सा पॉइंट है, वो आपने बता दिया, लेकिन क्या आम जन इसे सीख सकता है, ईजिली सीख सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल सीख सकता है। आम जन के सीखने के लिए हम उसको कहते हैं कि आप शुरुआत में अपने तीन या पाँच मिनट की ताली बजाने का प्रयास शुरू करो।
कैसे? हाँ।
ताली जितनी तेज़ बजाएगा तो कुछ पॉइंट्स ऐसे होंगे जिस पे उसको ज़्यादा दर्द होगा, तो उसको हम कहेंगे कि आपको यहाँ दबाना है, यहाँ दबाना है। वो कहेगा पेशेंट कि यहाँ तकलीफ हुई है, तो हम उसको कहेंगे कि थायराइड की आपको प्रॉब्लम है क्या, वो कहेगा कि हमको थायराइड की प्रॉब्लम है। लेकिन रेगुलर बीस या इक्कीस दिन वो डेढ़ मिनट दो मिनट रोज़ अगर इस पॉइंट्स को दबा रहा है तो उसका थायरोक्सिन लेवल नेचुरल रूप से थायराइड थायरोक्सिन हार्मोन बनना शुरू हो जाता है और पेशेंट को रिलीफ मिलना शुरू होगा। तो ऐसे कई पॉइंट्स हैं, जैसे एक बॉडी में कहीं भी दर्द हुआ तो पेशेंट को हमने कहा कि इस ट्रायंगल पे ये पॉइंट मौजूद है, इस पॉइंट को अगर आप दबाते हैं तो आपके शरीर में किसी भी पार्ट में दर्द है वो तुरंत ख़त्म होगा। तो जैसे ही वो दबाता है तो उसको दो या तीन दिन बाद ऐसा लगता है कि मेरे शरीर की थकान दूर हो गई है, शरीर में कहीं भी दर्द नहीं है, वो दवा से संभव नहीं है। इतना बढ़िया ये मर्म चिकित्सा कार्य करता है।
क्योंकि ये वही है कि अगर किसी को पैर में दर्द है कहीं और, आपने कहा कि इस पॉइंट को दबाओ, बॉडी में कहीं भी पेन होगा तो वो ठीक हो जाएगा।
हाँ, उसका कारण क्या है कि हमारे क्या अपना जो हाथ है ना, वो एक तरीके से पूरा चिकित्सा विज्ञान है। पैथोलॉजी भी इसी में है, जांच कराने की ज़रूरत नहीं है। पेशेंट को हमने कहा कि ये पॉइंट दबाओ तो क्या वो बहुत तेज़ दर्द हो रहा है, लेकिन ये दर्द जो इस बात का इंडिकेशन है कि समथिंग इज़ रॉन्ग, यहाँ से आपकी बायोएनर्जी लीक हुई और गलत किरणें अंदर प्रवेश करी, जिससे आपके बॉडी का एनर्जी लेवल कम हुआ। पेशेंट दबाते दबाते दो या तीन दिन बाद क्या होगा कि ये पॉइंट्स का दर्द तो उसको ऐसा लगेगा कि ये अब दबाने से मेरे कोई नुकसान नहीं हो रहा या फ़ायदा भी नहीं हो रहा, लेकिन वो बीमारी उसका ठीक हो जाएगा।
बिल्कुल। और कोई भी पद्धति होती है, चिकित्सा पद्धति, उसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चीज़ें होती हैं। अगर हम acupressure चिकित्सा की बात करें तो इसके लाभ और हानियाँ क्या-क्या हैं, क्या नज़र आता है, कितने फ़ायदे और थोड़ा बहुत कुछ नुकसान भी होगा अगर आप सही ढंग से नहीं करते हैं या कोई दिक्कत हो जाती है तो।
देखो, जितनी भी भारत देश में वैकल्पिक चिकित्साएं प्रचलित हैं, आयुर्वेद सबसे पुरानी है।
जी।
आयुर्वेद को तो वैकल्पिक मान लिया क्योंकि तुरंत प्रभावशाली नहीं है, लेकिन ये मर्म विज्ञान ऐसी छोटी चीज़ें हैं जिनको हम शोध करके करीब वन थाउजेंड पॉइंट्स हमने खोज लिए हैं, एक हज़ार पॉइंट्स जो आपको हर बीमारी के हिसाब से ठीक करने में सक्षम है। और मेडिकल विद्यार्थियों को हम इस चीज़ सिखा रहे हैं कि आप इनको सीख करके लोगों को प्रचारित करें। जैसे मैं आज आपके स्टूडियो में आया तो आपको भी कई चीज़ें बता के जाऊँगा तो आप अप्लाई करेंगे तो हमारा एक कारोबार बढ़ता जाता है।
जी जी।
तो करीब पाँच हज़ार सात हज़ार स्टूडेंट्स हमने तैयार कर दिए हैं, लेकिन बॉडी का नॉलेज आपको होना ज़रूरी है। एक लेमैन को आप नहीं सिखा सकते।
उससे तो यही उम्मीद कर सकते हैं कि जो पॉइंट्स हम उसको बता दें उसको वो दबा ले और अपनी बीमारी ठीक कर ले। लेकिन सामान्य रूप से ताली बजाना, अंगूठे की मालिश करना, उंगली की मालिश करना, ये तो उसके हाथ में हर आदमी बता सकते हैं। जैसे आपको नींद नहीं आती है तो हम कहते हैं कि भाई कलाई का बीच वाला ये पॉइंट है, ये आप दबा लीजिए, तो ये मणिबंध कहते हैं इसको। तो ये मणिबंध एक मर्म है, इसकी हल्की सी मसाज भी कर लोगे, आपको पॉइंट मालूम नहीं है तो आपके अनिद्रा वाली स्थिति ठीक हो जाएगी। जिनके घबराहट ज़्यादा होती है उन लोगों को हम क्या कहते हैं कि आप जैसे चार मंजिल सांस, चार मंजिल चढ़ेगा तो सांस फूलेगा, तो राइट हैंड में बिल्कुल मिडल में हम एक पॉइंट बताते हैं, इस पॉइंट को जैसे ही वो दबाएगा तो आपका सांस फूलना ठीक हो जाएगा।
सांस बोलेंगे, हाँ।
तो इसमें कोई नुकसान भी नहीं है। अगर आपकी कोई दवाई भी चल रही है किसी कारण से, कोई बीमारी के ड्यू टू बीमारी को मतलब डिजीज़ आपकी कोई तकलीफ ऐसी है जिसमें दवा नहीं छोड़ सकते तो मत छोड़ो आप, लेकिन अगर इनका प्रयोग करते हैं तो अनावश्यक दवाओं से आप बचेंगे।
बिल्कुल। और acupressure चिकित्सा की विधियां और क्या होती हैं? जैसे आपने बताया कि ठीक है कुछ पॉइंट्स है, रोगी आते हैं, पेशेंट आते हैं, उनको आपने बता दिया, लेकिन और भी कोई टेक्निक होती है क्या इनके इलाज की?
अभी acupressure के कुछ उपकरण हैं, जैसे रोलर है, तो रोलर को आपने पाँव के तलवे में चला दिया तो आपके पॉइंट्स स्टिमुलेट होंगे। स्टिमुलेट होने से वहाँ की कुछ मेरिडियन लाइंस होती हैं जो शरीर में अस्त व्यस्त हो रही हैं, शरीर में लंबाई के रूप में जो रेखाएं हैं उनके अंदर एक तरीके से एनर्जी का फ्लो बढ़ जाता है। रोलिंग करना, जिम भी होती है उससे पॉइंट्स दबाना, साथ में बॉल की एक्सरसाइज करना, रबिंग करना, प्रेशर मेन है, प्रेशर तो देना पड़ेगा लेकिन नुकसान नहीं होना चाहिए। नुकसान क्या होता है कि आप उनके किसी ने आपको बताया कि भाई आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो छोटी उंगली की मालिश कर लो आप, या ये पॉइंट दबा लो, लेकिन इतना भी नहीं दबाओ कि ये हाथ ही नीला पड़ जाए,
उस उसका समझना होगा कितना कितना वक्त देना है, कितने सेकंड के लिए करना है, ये ये सेट करना होगा और ये सीखना होगा जब तब जाके ये इफेक्टिव होगा।
नुकसान नहीं होना चाहिए। हाँ, वो तो सीखना पड़ेगा।
डॉक्टर पीयूष, बेहद ही इंटरेस्टिंग है ये, जिस तरह से आप बता भी रहे acupressure किस तरह से आ, मददगार साबित होगा, बहुत जल्दी इलाज भी होता है, और हमारे दर्शक भी जानना ही चाहेंगे कि और किस तरह से कुछ चीज़ें बेसिक बीमारियाँ होती हैं या दिक्कतें होती हैं उसे इन acupressure के जरिए हम कैसे सीख सकें, वो भी आपसे जानेंगे। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक लिया रुकेंगे, जल्द हाजिर होते हैं इस ब्रेक के बाद, आप बने रहिए हमारे साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है Health First में। हमारे साथ Dr. Piyush Trivedi लगातार बने हुए। सर एक बार फिर आपका बहुत स्वागत है। ब्रेक में जाने से पहले भी हमने कई पॉइंट्स को लेकर समझा कि किस तरह से क्या विधियां होती, क्या फायदे नुकसान है, लेकिन डब्ल्यू एच ओ इन वैकल्पिक चिकित्सा पद्धति को किस तरह से देखता है और क्या उम्मीद करता है इनसे?
जी, डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है उसकी दक्षिण पूर्वी शाखा अपने भारत देश है, एशिया।
जी।
तो अभी क्या जो मेडिकल साइंस ने जो प्रोग्रेस करी, वैकल्पिक चिकित्साओं पे जो जानकारी लोगों से इकट्ठी की, तो 78% लोग अमेरिका में वैकल्पिक चिकित्साओं का सहारा लेके उपचार करते हैं। इवन that Ayurveda में भी वो चीज़ें पसंद करते हैं, जैसे हर्बल।
एलोवेरा का यूज करेंगे, वो हल्दी का यूज़ करेंगे। बीच में उन्होंने पेटेंट कराने के लिए हल्दी को लिए बीच में बातें आई थी, नीम का वो प्रयोग कर लेंगे, गोमूत्र का उन्होंने प्रयोग शुरू कर दिया। तो ये जो चीज़ें वैकल्पिक चिकित्साओं का प्रतिशत अठहत्तर परसेंट लोग जो चिकित्सा लेना चाह रहे हैं वो चिकित्सा का आबादी चिकित्सा संबंधी जो रोगी हैं उनका अठहत्तर परसेंट वैकल्पिक चिकित्सा को पसंद करता है। ये बहुत इन पचास सालों में ऐसा हुआ है,
बिल्कुल, तो वहाँ पे भी बढ़ावा दिया जा रहा है, यानी कि इस चीज़ को ही बढ़ावा दिया जा रहा है और इसलिए उम्मीदें डब्ल्यू एच ओ की भी बढ़ गई है कि ये ये और ज़्यादा बेहतर किया जा
क्योंकि उनका नारा था कि 2020 तक हम सबको स्वस्थ कर देंगे, बल्कि 2020 आने के पहले ही उल्टा पुल्टा हो गया कोरोना आने की वजह से। तो जहाँ कोरोना में आयुर्वेद के अंदर जो क्वाथ हम लोगों ने पिलाया, काढ़ा हम लोगों ने पिलाया, जिसकी वजह से आज पूरे भारत देश में भारत का नाम पूरे विश्व में जो डंका बजाए वो आयुर्वेद ने रिकॉर्ड भी है, और आयुर्वेद के कारण ही हम लोग स्वस्थ रह पाए, ऐसा मान के चलें आप।
हाँ, ये एक रिकॉर्ड भी है। हाँ जी, अभी हम बात करते हैं acupressure के पॉइंट्स होते हैं और मर्म बिंदु होते हैं। जानना आपसे भी चाहेंगे शरीर में मर्म बिंदु कहाँ कहाँ पर होते हैं?
मर्म बिंदु शरीर में हर पार्ट में मौजूद है।
जी।
सैंतीस पॉइंट्स तो अपने गर्दन के ऊपर होते हैं, ठीक है, हाँ, बाकी दोनों हाथों में होते हैं, फ्रंट में होते हैं, और पीठ में बारह पॉइंट होते हैं, और ऐसे ही पाँव में होते हैं।
सैंतीस पॉइंट।
हाथ के और पाँव के पॉइंट सेम है, ऐसे टोटल वन जीरो सेवन है। शुरुआत अपन करते हैं अधिपति मर्म से। अधिपति का मतलब राजा।
जी।
राजा कहाँ हुआ? जो अपना चोटी का स्थान है, ये अपना एंटीना है। तो यहाँ करेंगे अपन, जैसे ही अपना हाथ लगाएंगे तो हम कहेंगे यहाँ स्पर्श करो, और ओम का उच्चारण आप करते हैं या जिस भी भगवान को आप मानते हैं, पैगंबर को मानते हैं, तो जैसे आपने स्पर्श किया तो आप दिन भर के लिए आपकी आगे के पूर्वों में जो शक्ति है वो बॉडी के अंदर प्रवाहित हो गई, ऐसा मान लो आप, और एक ऑरा बन गया जिससे आप बीमार नहीं पड़ोगे। हर आदमी को करना चाहिए। तो इसको अधिपति मर्म कहते हैं। ये मर्म होता है आगे चक्कर का, इसको स्थपनी मर्म कहते हैं। किसी को याददाश्त की कमी हो रही है तो इस पॉइंट को टच करना होता है, प्रेशर ज़्यादा नहीं करना।
सिर्फ टच, सिर्फ टच करना है। हाँ।
सेल्फ हीलिंग कहते हैं इसको। आदमी रोगी खुद की ऊर्जा से खुद को ठीक करे, वो मर्म चिकित्सा है। मर्म मतलब भेद जानना, खुद का भेद खुद ही जानेगा आदमी। जैसे आपको आंखों की तकलीफ है तो एक अपांग मर्म होता है, इसको आपने टच करते रहो, टच करते रहो, थोड़ा सा प्रेशर किया तो आपको रिलैक्स भी फील होगा, और आपकी आंखों का जो समस्या है, आंख की समस्या है, उनमें निरंतर सुधार होगा, दृष्टि दोष दूर होगा आपका।
लेकिन अगर किसी के आंख में पावर है, लगातार बढ़ रहा है, और तो क्या ये इस इस तरह से करने से क्या वो भी वो भी स्टेबल होगा कि पावर नहीं बढ़े या स्टेबल हो जाए, या फिर रोशनी थोड़ा इसमें
हाँ, बिल्कुल स्टेबल होगा, बिल्कुल स्टेबल होगा। ऐसे ही साइनस की प्रॉब्लम जिनको रहती है तो हम कहते हैं कि छोटी उंगली से इस पॉइंट को दबाएंगे आप, इसको फणा मर्म बोलते हैं।
जी।
जिसको कान की तकलीफ हो गई है, विदुर मर्म बोलते हैं इसको, यहाँ दबाना होगा। इसको चिबुक बोलते हैं। जिनको कब्ज़ की ज़्यादा प्रॉब्लम है तो हम कहते हैं कि इस पॉइंट्स की मसाज कर लेंगे तो कब्ज़ ठीक हो जाएगी। बेहोशी की हालत में ये पॉइंट्स दबाते हैं। इसको ऊपर वाला जो होठ है ना, इसके बिल्कुल बीच में दबाएंगे तो आदमी अगर कोई अनकॉन्शियस पड़ा हुआ है रोड पे और आप उसकी हेल्प करना चाहते हो तो ये पॉइंट दबा दीजिए आप, होश में आ जाएगा। ऐसे ये ये कर्व जो बना हुआ है, यहाँ महत्वपूर्ण नाड़ियाँ होती है, तो ये मन्या मर्म है। अगर रोज़ अपन ऐसे मालिश कर लें तो उसको लाइफ में कभी भी लकवा नहीं आएगा। ये छोटी छोटी चीज़ें हम सिखाते हैं पेशेंट को। ऐसे ही कंधे के पास ही ये पॉइंट्स मौजूद है, इसको अपांग मर्म कहते हैं। अपांग मर्म तो ये हुआ और ये हो गया अपना अंश मर्म। ऐसे हाथ करेंगे ना अपन तो बीच वाली उंगली जहाँ टच हुई, इस पॉइंट को दबाया तो इस कंधे का रुकना, कंधा जाम होना, कंधे का दर्द रहना, सर्वाइकल पेन होना, चुटके में ठीक होता है। दोनों तरफ ऐसा। और पेशेंट्स को बताने में जोर भी नहीं आता, चाहे कोई सी भी दवाई ले, किसी चोट के कारण उसका कंधा जाम है या डायबिटीज़ वाले रोगियों को होता है, तो ये पॉइंट्स जैसे हम बताएंगे तो उसका ये कंधा खुल जाएगा।
और ये कह सकते हैं, ये पद्धति ऐसी है कि अगर आपका कोई दूसरे उसमें इलाज चल भी रहा है तो वो चलता रहे पैरेलल, आप इसको कर सकते हो।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, इसमें दवा नहीं है,
हाँ, इसमें सिर्फ ये पॉइंट्स का ही।
दुष्प्रभाव नहीं है, दवा नहीं है, स्थायी समाधान है।
हाँ,
स्थायी इसलिए होता है क्योंकि जो नसें रुकी हुई है उसको कोई दवाई नहीं खोल सकती, वो प्रेशर करना ही पड़ेगा। अल्टीमेटली क्या होगा कि वो कैल्सिफाइड हो जाएगी जगह और आप कहोगे कि यहाँ ऑपरेशन कराना पड़ेगा यार, हाथ सूख गया या गर्दन से जो पावर अपना बॉडी में जा रहा है तो ऐसा लगता है कि चलते समय लड़खड़ाहट होती है या पार्किंसन की पोजीशन हो गई है, तो उस जो पोजीशन में अंशमर्म काम करता है। तो अंशमर्म को दबाने से जब ठीक हो रहे हो आप तो अनावश्यक दवाइयाँ क्यों लें?
तो फिर क्यों, हाँ, दवाइयाँ क्यों? अब एक अहम सवाल ये भी कि अलग अलग पद्धति लोग देखते हैं, समझते हैं, कुछ उसको इस्तेमाल करते हैं, फ़ायदा होता है तो और लोगों को बताते हैं कि ये ज़्यादा अच्छी पद्धति है। लेकिन इतनी सारी चीज़ें हो चु हो चुकी हैं, अब अब लोगों को ये लगता है कि कोई समस्या हो तुरंत उसका समाधान हो जाए, जल्द से जल्द दर्द ठीक हो। लेकिन इस पद्धति में खर्चा क्या आता है?
खर्चा कुछ भी नहीं है, समझ चाहिए इसमें तो कुछ भी खर्चा नहीं है, सेल्फ हीलिंग है, बता रहा हूँ ना आपको, स्व चिकित्सा है।
इसमें कुछ भी खर्चा नहीं।
जैसे मैं आपको कहूँगा कि यहाँ से लेके यहाँ तक आपको दबाना है तो ये सर्वाइकल का पार्ट हो गया, ये थोरेसिस का हो गया, ये लंबर का हो गया। कमर की तकलीफ है तो यहाँ मालिश कर लें आप, तो स्लिप डिस्क जैसे रोग ठीक हो जाते हैं। आपके पाँव में तकलीफ है तो बीच की दोनों उंगलियों की मालिश कर लें आप। हाथ में तकलीफ है तो दोनों उंगलियों की मालिश कर लें। पेट की नाभि की गड़बड़ है तो बीच वाला पॉइंट दबा लें। डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो ये पॉइंट दबा लें आप। हृदय रोग की प्रॉब्लम है तो ये दबा लें। लंग्स की प्रॉब्लम अभी लोगों को कोरोना काल में आई, हमने कहा कि दोनों उंगलियों के ठीक नीचे वाला पॉइंट दबा लें आप।
सबसे ज़्यादा पॉइंट्स हाथ में ही है क्या?
पाँव में भी सेम है, हाँ हाँ, क्योंकि अपन क्या करते हैं, देखो आप कोई पेशेंट जैसे बेहोश हो गया तो उसको होश में लाने के लिए क्या करेंगे, पाँव के तलवे की मालिश करते हैं।
सेम है हाथ और पाँव। अच्छा ठीक है, मतलब
जनरल फिनोमेना क्या है कि ब्लड सर्कुलेशन बढ़ा रहे हैं सब, क्योंकि सर्कुलेशन तो ऊपर होना चाहिए, यहाँ ज़्यादा है ना, यहाँ की मालिश क्यों नहीं करते?
बढ़ा रहे हैं, हाँ।
यहाँ की जो अपन करते हैं तो यहाँ एक तल हृदय मर्म होता है, मुट्ठी बंद करेंगे तो ये जगह तल हृदय की है। दो तल हृदय हाथ में हो गए, दो पाँव में हो गए, एक पांचवा ये रहा। पांच हृदय हैं इसके मर्म विज्ञान के हिसाब से।
आयुर्वेद चिकित्सा में पंचकर्म होता है, ये, ये क्या है? acupressure चिकित्सा में भी ये होता है क्या?
नहीं नहीं, पंचकर्म चिकित्सा के साथ सहयोगी रूप में मर्म चिकित्सा काम आ सकती है। एक ये युक्ति चिकित्सा है जो हर चिकित्सा करता है अपने हिसाब से। जैसे आपके इसमें पांच चीज़ें होती हैं पंचकर्म में, वमन, विरेचन और नाक से नस्य देना और बस्ती, दो प्रकार की बस्ती होती है इसमें।
तो ये, ये कैसे काम करता है, क्या है?
हाँ, ये पंचकर्म का एक पूरा विभाग है आयुर्वेद में, जो कि नाड़ी संबंधी बीमारी में बहुत सटीक है, स्पाइन की प्रॉब्लम में बहुत जटिलताएं दूर करता है। पैरालाइटिक आपकी बॉडी हो गई है तो उसको ठीक करने में मददगार है। तो उसमें टेक्निक्स हैं, तो एक टेक्निक है हम acupressure की और मर्म चिकित्सा की जॉइंट्स करके और उस पंचकर्म के साथ साथ विधि के साथ करते हैं, जैसे मालिश करके भाप देना करना, आपने सुना होगा, मसाज ऑयल की मसाज पूरी बॉडी में करी। केरल में लोग जाते हैं, हमारे राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान में जाते हैं जयपुर में, तो पूरी बॉडी को ऑयलिंग करना और उसको भाप देना, उसके बाद में पांच क्रियाएं कराना, मतलब उल्टी करवाना, दस्त करवाना, ठीक है ना, और नाक से नस्य देना, ये पांच चीज़ें होती है, ये पंचकर्म कहलाता है। उसके बाद उसको जो जो बीमारी बची है दर्द संबंधी, उसके लिए मर्म चिकित्सा हम लोग बता देते हैं।
और अब तक इस चिकित्सा में क्या खोज हो रही है या की गई है या इसमें जारी है?
पॉइंट्स तो 107 ही रहेंगे, चाहे अमेरिका की बॉडी हो, चाहे रसिया की बॉडी हो, चाहे भारतीय बॉडी हो, लेकिन उसके पैरेलल जो जो पॉइंट्स मददगार हैं उन पॉइंट्स को हमने खोजा है।
जी जी।
तो 1000 के आसपास पॉइंट्स पे हमने शोध कार्य किया है।
एक हज़ार हो चुके हैं।
जी जी, 1000 से ज़्यादा भी हो गए हैं, 1012 के आसपास हैं वो पॉइंट्स हमने खोजे हैं जिस पे वर्क चल रहा है। और सामान्य आदमी को सिखाने के हिसाब से कई बार क्या होता है कि पेशेंट से जैसे पॉइंट्स हमने बताया ये और उसने दबाया नीचे तो काम नहीं करेगा, ठीक है, इसमें भी पर्टिकुलर एंगल होगा तो काम करेगा, वो चीज़ सिखाने की होती है।
तो इसमें हाँ, तो एक बार है कि प्रैक्टिस अच्छी आपकी हो गई और फिर इसके बाद हाँ।
प्रैक्टिस अच्छी है तो प्रैक्टिस मैक्सिमम परफेक्ट जानते हो आप।
लेकिन आपके पास कई पेशेंट ऐसे भी आते होंगे, आपने उनका किया स्टार्टिंग में, इसके बाद आपने उनको बता दिया कि ऐसे करना है और वो कर रहे हैं, फिर वो आपके पास आकर बोलें कि कुछ हो ही नहीं रहा है या फ़र्क नहीं पड़ रहा है, और बाद में आपको समझ में आया कि ये तो पॉइंट ही तरीका इनका गलत था।
लोकेशन गड़बड़ थी, लोकेशन गड़बड़ थी।
हाँ हम्म, तो ऐसे भी पेशेंट्स आते होंगे।
हाँ हाँ बिल्कुल आते हैं और उनको अब तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भी हम बात कर लेते हैं। कोरोना काल में भी जो परेशानी लोगों को आई, श्वास लेने की दिक्कत आई, किसी को मेमोरी पावर वीक हो गया, अभी भी पेशेंट्स आते हैं जिनका मेमोरी लॉस हो गया, हमको हम इतना सा कहते हैं कि इस तपनी भर में इसको दबाते रहो या इसको टच करते रहो तो आपकी मेमोरी लौट के आती है।
बड़ी से बड़ी बीमारी को भी ठीक किया जा सकता है acupressure से।
बिल्कुल किया सकता है।
आप और चलते चलते हमारे दर्शकों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे इस acupressure को लेकर या इस पद्धति को लेकर?
जी जी, दोस्तों, वैकल्पिक चिकित्साओं में श्रेष्ठ वैकल्पिक चिकित्सा मर्म चिकित्सा के लिए मैं आज यहाँ आया था और इसमें कुछ पॉइंट्स मैंने अभी दर्शकों को बताए हैं। तो अधिपति मर्म को सबसे पहले आप फॉलो करेंगे। बिस्तर जब आप छोड़ें तो अपनी चोटी वाले स्थान को ज़रूर स्पर्श करें, नंबर एक। उसके बाद में आप थोड़ा सा हथेली को गर्म करके और पूरे चेहरे पे लगाएं। पूरे चेहरे पे लगाने के बाद हल्का सा कान के पीछे मालिश करें और डेढ़ या दो मिनट का समय लगेगा, पूरे शरीर को आप जगा दो ऐसे मार मार के पूरी बॉडी में थप्पी देना कहते हैं इसको, और दो या तीन मिनट ताली बजाओ तो सारे मर्म पॉइंट जागृत होंगे और आपकी बीमारियों से आपको शरीर स्वस्थ करने में मदद मिलेगी।
बहुत शुक्रिया Dr. Piyush Trivedi आपका, क्योंकि आपने ये बताया क्योंकि एलोपैथी और दूसरी पद्धति लोग समझते हैं, लेकिन acupressure की भी कितनी इंपॉर्टेंस और घर में बैठ के हम कैसे ठीक कर सकते हैं चीज़ों को जिसके लिए हम परेशान रहते हैं, टैबलेट्स खाते रहते हैं, लेकिन उसके लिए ये पद्धति बेहद अहम है और इसे आप घर बैठ के सीख भी सकते हैं। पहली बात ये, और दूसरी चीज़ ये है कि हर पद्धति भारत की है, हर पद्धति को लेकर कोशिश और खोज भी लगातार जारी है, लेकिन इस चिकित्सा पद्धति में भी घर बैठकर आप खुद से ही अपना इलाज कर सकते हैं, यानी खुद की शक्तियों से खुद को जगा सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर पीयूष। और चलिए इसी के साथ Health First में आज के लिए बस इतना ही। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।